नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Law Planet में। दोस्तों, आज जिस आर्टिकल को हम डिस्कस करने वाले हैं वो Constitution के one of the most important article में से एक है। अगर आपने Article 14 को अच्छी तरह समझ लिया तो आप Constitution में दिए गए सारे प्रोविजंस के लॉजिक्स और रीजनिंग को समझ सकेंगे। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, भले ही आपने इस चैनल की बाकी वीडियोस को पूरा ना देखा हो, लेकिन इस Video को प्लीज़ पूरा देखना। और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप Constitution को समझने में दूसरों से एक कदम आगे बढ़ जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Article 14 में कई अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स छुपे हुए हैं। हम इस Video में इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को जानने की कोशिश करेंगे। Article 14 कहता है, the state shall not deny to any person equality before the law और the equal protection of laws within the territory of India. तो यहाँ मोर और लेस दो मेजर टर्म्स को हमें जानना है, जो है equality before the law and the equal protection of laws. इनको जानने से पहले आप ये बात समझ लीजिए कि Article 14 Equality के जनरल यानी बेसिक प्रिंसिपल को दर्शाता है, ताकि किसी भी पर्सन के साथ अनरीजनेबल डिस्क्रिमिनेशन ना हो सके। इसके बाद के आर्टिकल यानी Article 15, 16, 17 और 18 इसी बेसिक प्रिंसिपल की एप्लीकेशन है। तो अब समझते हैं Article 14 में दी गई इन टर्म्स को। पहले है Equality Before the Law और दूसरी है Equal Protection of the Laws. दोनों ही टर्म प्रियम्बल में दिए गए Equality ऑफ स्टेटस को एस्टैब्लिश करने की कोशिश करती है। दोनों टर्म्स को देख के लगता है कि इनका मतलब सेम ही तो होगा, लेकिन दोनों टर्म्स का मतलब सेम नहीं है। Equality before the law term English origin की है और ये कुछ हद तक एक नेगेटिव कॉन्सेप्ट को बताती है, यानी किसी भी पर्टिकुलर क्लास या ग्रुप ऑफ पीपल के फेवर में कोई भी स्पेशल प्रिविलेज या ट्रीटमेंट नहीं होना चाहिए और लॉ के सामने सभी को इक्वल माना जाना चाहिए। जबकि Equal Protection of Laws थोड़े पॉजिटिव कॉन्सेप्ट को दर्शाता है, जहां इक्वल स्थिति या कंडीशन में हर पर्सन को इक्वली ट्रीट करना चाहिए। यहाँ की टर्म है इक्वल कंडीशन। कहने का मतलब यदि किसी को इक्वली ट्रीट करना है तो उसको इक्वल कंडीशन भी तो प्रोवाइड करनी होगी, और इसी वजह से रिजर्वेशन जैसी चीज़ों को कॉन्स्टिट्यूशनल माना जाता है, ताकि कुछ पिछड़े वर्गों को इक्वली ट्रीट करने से पहले उनकी कंडीशंस को इक्वल बनाने की कोशिश की जा सके। तो आप बोलोगे कि इन दोनों टर्म्स को एक ही आर्टिकल में एक साथ डालना कौन सा ज़रूरी था, हमें कंफ्यूज करने के लिए?
दोनों को एक साथ इसलिए रखा गया है क्योंकि दोनों टर्म्स का एक ही ऑब्जेक्टिव है और वो है equal justice. State of West Bengal versus Anwar Ali Sarkar के केस में चीफ जस्टिस पतंजलि शास्त्री ने कहा था कि ऐसी कोई सिचुएशन इमेजिन भी करना इम्पॉसिबल है जहां Equal Protection of Laws का तो वायलेशन हो रहा हो, लेकिन Equality Before Law का वायलेशन ना हो रहा हो। उनके मुताबिक ये दो टर्म्स आपस में एक दूसरे को और मजबूत बनाती है। Equality is not Absolute. दोस्तों, Equality का कॉन्सेप्ट एब्सोल्यूट यानी 100% Equality की बात नहीं करता है, क्योंकि ये फिजिकली पॉसिबल ही नहीं है। इसके लिए Dr Jennings ने कहा है, Equality Before Law means that among equals the law should be equal and should be equally administered, that like should be treated alike. इसको हम एक पिक्चर से समझते हैं। इस पिक्चर में हमें साफ दिखाई दे रहा है कि इन तीनों पर्सन्स के बीच में एब्सोल्यूट Equality नहीं है। Equality का मेन ऑब्जेक्टिव ही जस्टिस प्रोवाइड करना है। यदि इन तीनों पर्सन की कंडीशंस को बिना जाने हमने इनको इक्वल ट्रीटमेंट दिया तो ये जस्टिस के बजाय डिस्क्रिमिनेशन हो जाएगा। Dr Jennings कहते हैं कि like should be treated alike, यानी जिन लोगों की कंडीशंस सेम हैं उनको इक्वली ट्रीट करना चाहिए। और यदि किसी पर्सन के पास कोई पर्टिकुलर रिसोर्स नहीं है तो उसको वो रिसोर्स प्रोवाइड करना चाहिए ताकि उसको दूसरों के बराबर अपॉर्चुनिटी मिल सके। Indira Gandhi vs Raj Narain के केस में कोर्ट ने कहा था कि Article 14 में दिए हुए रूल ऑफ लॉ को गवर्नमेंट किसी भी अमेंडमेंट से नहीं हटा सकती है, यानी ये Constitution का एक बेसिक फीचर है। Article 14 में दिए गए any person term का मतलब है कि Indian Constitution हर किसी पर्सन को equal protection of laws provide करता है, चाहे वो कोई सिटीज़न हो या नॉन सिटीज़न हो, कोई कंपनी हो या कोई एसोसिएशन हो, बिना किसी धर्म, जाति, रेस और नेशनैलिटी या अन्य किसी भेदभाव के सभी को Article 14 का बेनिफिट मिलेगा। Article 14 allows Reasonable Classification. किसी भी सोसाइटी में हर व्यक्ति के सर्कमस्टांसेस सिमिलर नहीं हो सकते। इसका मतलब हम आंख बंद करके सभी को इक्वली ट्रीट नहीं कर सकते। इसका मतलब सोसाइटी सही तरीके से चले, इसके लिए ज़रूरी है कि लोगों के सर्कमस्टांसेस को ध्यान में रखते हुए लॉज को बनाया जाए। अल्टीमेट एम स्टेट की सेफ्टी और सिक्योरिटी होना चाहिए, जहाँ पे लोगों का वेलफेयर हो रहा हो। यही चीज़ हमने पहले की एक पिक्चर में देखा था। तो दोस्तों, ये थी Article 14 की वीडियो। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों, ऐसे ही इंपॉर्टेंट Constitution की वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। मैं मिलूंगा आपको Article 15 की वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।